हलो फ्रेंड्स प्रगती उनलाइन क्लासीस नी वीडियो लेक्चर सेरीज मा आप सवनू स्वागत छे आजनों आपरो सब्जेक्ट इंग्लीश के जेमा आजे आपड़ ग्रामर ना एक टोपिक नी चर्चा करवाना छे आजनों आपको प्रेंटेंस माँ आपड़ीजो प्रकर्ट इंझे चालू वर्तमान काड़ नी आज आजना लेक्ट्र मां चर्क करावना चीए हूह चालू मित्रो शरू आजना आपको कारिग केरिए सौसी पहला विल्या तो चालू वर्तमान काड़ाणा उपियोग क्या थाई छे तो के चालू वर्तमान का continuous present tense नाम पर्धितτα खबर पगिदे पहलो सब्देमा चालू बिजो सब्देमा वर्तमान कोई क्रिया अक्यार हाल माँ चालू छे तेवु जो दर्शा हुए तो चालू वर्तमान काड़ेनों उपयोग थाई छे जिम के आपने आतियार कई क्रिया चालू जे तो के इंग्लिस ग्रामर सीखवानू चालू जे तो मारे धर्व के आ क्रिया ने ते इंग्लिस मा लखवी हुए तो यहमा फरज्यात पणे continuous present tense चाल वर्तमान काड़ेनों उपयोग गरुवों प 있습니다 तेना उपयोग सीखंगशा बाद ठोड़ा अगतियाना शब्दों निया परजरच्ण करिये तो तो तेना अगतियाना शब्दों क्या-क्या छे तो के फस्ट तो नाउ आउ अटालािके अतियारे त्यार बाद जस्ट्नाव अ अप्यारेज, त्यारबाद, at this moment, अटलेके आक्षोने, at present, अटलेके हालमा, look, watch, see, अटलेके चुओ, run, अटलेके भागो, hear, listen, सामुडू, तो आवा बधय-बधया प्रकारना सब्दो, मोटा भागे, चालू वर्तमान काड मा वपराईजे, खास, याद राखवा, जे वो, पोईटू, बोईलो होमना, के मोटा भागे, दर वक्ते, सो टका, चालू वर्तमान काड, continuous presentance, नू, sentence, वो, एकले, आवा सब्दोनू उप्यो एथवा तो अवार्नावर थाकते ता पड़े सही खा, के ते simple presentance मा वे, जो ते क्रिया अत्यारे चालू छे ते वो बतावा मात्ता होई, तो continuous presentance मा वे, तेनी वाक्या रचना जुए, के तेनी वाक्या रचना क्यावा प्रकारनींच, तो के तेनी वाक्या रचना जे, आपड़ा आवे जे सुमित्रो करता, करता आटले के आई, वी, यू, ही, शी, इट अने दे, आटला इंगलीस मा में इंगली करता होई जे, त्यार बद करता मुझे ब एमीजार मुखवानू जे, एमीजार त्रण ये नथी मुखवानू, करता मुझे त्रण माथी जे ंते भेगू, इज, आने दे भेगू, आर, तो ते प्रमाने सहायकर करता मुझे मुझे बुखवानू जे, त्यार बाद आपने क्रियापत लगार सू आईंजी, ओले के ड्रींक होई तो ड्रींकिंग ऐ रिते, आवे त्यार बाद आदे चे आपने कर्मा, आने कर्मा बाद आपड़ आउस्च अन्या सब्तों तो मित्रों अहीं थास आपड़े क्रियापद ना आएंजी लगारीची तो आएंजी केवी रीते लागेचे तेना पड़ नियम हो छे तो आएंजी लगारवा माटेना नियम होनी आपड़े संथी पहला विला चर्चा करीए तो नियम थोड़ा टामा अजी अटपटा नियम ही ते छे जिनकी एकली सेली ना आपड़े मानी एकली तो नियम नंबर बिये के ज्यारे क्रियापद नो छेलों अकसर ई होई पर इधी का उच्यू अंग्रेजी स्वार ई होई पाण तेनना उच्चार तेना स्वार मुझा भारपूर तो तो त्यारे ई दूर करवामा आवे छे और त्यार बाद आएंजी लगड़वामा आवे छे उधारंग वारा समझी जिनके आपनी पास से क्रिया पच्छे कंग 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 नी वाद करिये तो एमां छेलों अकसर छे ई पड़े एननू उच्चारण ई मुझे थातू नथी और खरकर ई नूझे उच्चारण हो जोई ते मुझे कंग नो स्पेलिंग नाथी अपने कंग ना उच्चारण होकते ई बोलता नाथी तो आम ई त्यारे दूर थाई जासे और त्यार बाद आएंजी आउसे अटले थाई जासे कमिंग और लेके C O M E निकड़ी गयो और त् दूर करवानों था तो नो थी अपने पच्छी आएंजी मुखी देची आपने एक्जाम्पल थे जिनके आपनी पासे एक्जाम्पल थे सी और यहां सी माँ छे लोकसर ई इछे अने उच्चा रणे ते ई प्रमाहे थाई छे तो हवे ई दूर करवानों नो थी पने तरत करियापतना चेला अक्सर फड़िं ॥्यांजन प्रमाहे तो दर यकषर र्णासोश्ब्र थे प्रकार होवचल अब। थतू होई तो छेलो व्यंजन बेवगाई जाए जाए छे मगदमा पल्ले ना पेड़ू साइट तो के समझी अपनी पास त्यारे क्रिया पच्छे कट हमाई छेला त्रोण सब जोई अत्त मैं केता है त्रोण तो अकसर शे वांदो नहीं तो इत्त त्रोण अकसर जोवाना तो जो च्रक्रहा जोए जोटै ते लोगको चला त्रोण सब्सकार आसे ट्रोण से लिए जन स्वारान अ करक्षर जोट्वदर आने त्रोणस tХ तो जो च्छलो व्यंजन यूजन के अकरिया पत्मान च्र्लोव क्षिधि क जोट्वगाई जाए ट्योंजन n समें यूपरणस City एले कि कटिंग नीएम नमबर पाँच जो क्रियापत ना छिल्ला अत्रों अपसर व्याजम श्वरन व्याजन व्याजन वय neste ौई पर इथी व्याजन स्वरन व्याजन व्याजन व vivid्याजन व्याजन वय tender literally this थे मां and the आमा स्वर्ण उच्यार आने भार्पुर्वक ना थातू होई तो क्रियापत ने तरत आपने आएंजी लगागी देछी छेलो व्यंजन बेवडावता नथी एक्जांपल जोई अपनी पासे एक्जांपल तरीके छे आंसर आंसर माँ छेला त्रोन अक्षर चेक करो डबल्यू, इ, अने आर पतले के व्यंजन स्वर अने व्यंजन छे पड़ेमा जे छेले थी वीजो अक्षर स्वर तरीके ए छे एनू उच्यर आपने करता नथी तो छेलो अक्षर पतले के आर बेवड़े वानी जरू नसी तरत आयंजी मुकी देवाने आंसर नी पासे आपने आपने आंसरींग थाई जासे परिमा छेलो अक्षर आर आपने बेवड़े वो न थी त्यार बादना आपने नियम निवाद करिये तो के जो क्रिया पद नो छेलो अक्षर व्यंजन, स्वर औने एल होई फरितिमित्रो व्यंजन, स्वर औने एल होई तो त्यारे छेलो अक्षर एल बेवड़े जाई जाई छे पोर एक्जाम्पल ट्रावल तो ट्रावल नी वाद करिये तो ट्रावल मा छल्ला त्रावल अक्सर कया कया जह वी ए न एल तो अहिया व्यंजन्स्वरनने एल एम जोडी बने जह तो छेल्लो एल आपने फर जयत पने बेवड़ा वो पने पच्छी आएंजी लागे लेन उथाई जासे ट्रावेल लेंगे अलेके टी आर ए वी ए अन एल बेवड़ा एग्यों एल बेवड़ा लेखो अन पच्छी आएंजी लेगे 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 आपने पास एग्जांपल छे पैनिक पैनिक माँ छेलो अकसर चे मित्रों सी तो आइंजी लगाए ताब तेला अमारे के मुखव ओपर और पच्छी आएंजी लागे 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 लाएंजी लागे लाटे ना थोड़ा कम था नियम होचे लोड़ देट्रों वखत आपड़े वगी पाचा तमारे जोवा पोई से जेथी करें तमना नियमो याद बराबरीते रही जएए पर 2 त्रनों खद कर सो एक बेवों खद लग सो वज तम ने अवश्या आ पिया इन्ग माते ना नीमो अ आऊगी जॉपि और गया वाजता है तो भाण माते ना नीमो अंचीह चीह सिखी ग्या तो है आ आ नियमों ने उप्योंकरेग आपिने वाख किया आपड़े छिए लेका अमें तो आपड़े स्वाव से वी अने वी देगु फरजेत पने एमीजार माथी सुलागो पईसे आर तो वी आर लर्निंग इंग्लिश ग्रामर नाउ अलेका अमें अत्यारे अंग्रेजी व्याकरण सिखिये छी है तेवी रितेत्य सेकेंड एग्जामपल आपड़े लेए एट इस राइनिंग हैविली नाउ अलेका अत्यारे जोरदार वर्साद बगया चे तो अहियां इट छे तो फरजेत पने साहे करक्रिया पत्तरीके इट आपड़े गुषू आवे इस अन्ने रेन नी पाचड़ा पर लगएगो छे आये जेले एट इस राइनिंग हैविली नाउ तो आरी ता आपड़े सिंपल प्रेजेंटेंस मा जेम वाक्या लगता सीखाता एविरी तेद कंटीनूस प्रेजेंटेंस मा पन वाक्या लखी सक् बताऊ ओए तो हवे आ काड़ मा ते आपने गया वक्ते नी जेम ते आमाँ पं इंट्रोगेटिव सेंटेंस सीखवाना जे आवे ते समय में तम नेके दो तो के के इंट्रोगेटिव सेंटेंस कोई पंगेटिव सेंटेंस कोई पंगेटिव सेंटेंस कोई पंगेटिव सें उस आगी के ने हैं कॉन यृ जल्य कैने कुन यृ मास्ट शुर अब दैवाधा सहाय करग क्रिया पद्वाद छे तेना वाक्यानी सरवातमा उपाविन मुखिदियो और वाक्यान चेवै प्रस्टनाच चिन तांगी दियो अटले फिष्ट प्रस्टनाच वाक्या बनी छे सिंपल प्रेजेंटेंश में अपने में डखोई बबत यह थी ओतो का अपनी पास सहायकार आ खृवाद पाणतुजनी करता पसी तरत खृवाद आ ऊतो तो का तो मुग रूपाले का तो एस के एस वा रूपा होतो दो अठले आपने भाड़या थी मार्केट मां थी डू के दस वूपार यही वात अन्न पच्छिय ने वाक्या नहीं सर्वत मा मुई की थी पॉण अई यहां चालू वर्तमान काड़े लेके continuous present tense ने आवी के खोट खाप पढ़ी न थी वाक्या नी सर्वत मा मुखवाम आवे चे आने त्यार बाद वाक्या ना चेड़े प्रश्णार चिन मुखवामा आवे चे ने साव सीम्पल हो नियों हवे यह एनने रिलेटेदेटे अपड़े बेदी जा एक्जम्पल जा इंट्रोगेटिव सेंटेंस ना आपड़े हमना जा बेदी एक्जम्पल जेता एना त्या प्रस्टाव वाक्या बनायाए जेमको आपको पहल्व एक्जम्पल हतों वी आर लर्निंग इंग्लिश ग्रामर नौ। अब आमा सहाय करक्त्रिया पर कोण जी। आर। तो वे नुपाड़ी वाक्यन आगर बेसागी तो और ने वाक्यना छेड़ प्रस्णा चिन टांगी तो बनी जी प्रस्णास वाक्या। चेंक है आर वी लर्निंग्लिश ग्रामर नौ। आप वो सेकंड एक्जाम्पल अप्डू। इस राइनिंग है विली नौ। अनुथ प्रस्णास वाक्या बनागे तेलेला सहाय करक्त्रिया पद्गो तो मित्रों। तो आम आज ना लेक्चर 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 चालू वर्त्मान काड़ना लेक्चर लेक्चर मा तेना उप्योग क्या थाई तेना माट अधतिना सब्दों क्या था वाक्यानु स्ट्रक्चर जोई आएंजी माट नियम जोई अन्य इंट्रोगेटिव के वरीत बहिए न तेपाण चोई या मितरो आजना पूरे पुरा लेक्चर और countinuts presentance ना पूरे पूरा लेक्चर नी डीटेल मा लेक्चर ना डिस्क्रिप्शन बोक्स मास में तैनी लिंक मुख्य लिए जेतें लाइक करें लिए जो जेथी करने भविश्य मां पॉन तमने ते पीडिएफ काम लाक्स है जो तमने वीडियो पसंद आवेल होई तो वीडियो ने अवश्य लाइक करो तो मैं अजू पढ़ा चैनल मां नवा होए तो सौथी पहला विला सब्सक्राइब करो जेथी अमारी चैनल पर म